सर्वेश्वर महादेर फडोद्रा गुजरात 13 मार्च 2002 बात है उस समय की जब दिल्ली में स्वामी नारायन अक्षरधाम का निर्मान कार्य चल रहा था दूसरी ओर बडोदा शहर के सुर्सागर सरूवर में सत्यम शिवम सुंदरम समीती द्वारा 111 फिट उंची शिव प्रतिमा के स्थापना की तयारियां चल रही थी परन्तु इस मूर्थी की पीठीका में प्रस्थापित होने वाले आठ शिव शिल्पों का निर्मान सिर्फ आठ माह में करवाना समीती के सदस्यों के लिए असंभाव था इसलिए उच्सव का आयोजन और अन्य व्यवस्था संबंधी उल्जने लेकर वे सभी प्रमुप स्वामी महराज को मिलने आए स्वामी श्री ने तुरंत ही सहयोग का वचन दे दिया अक्षर धाम निर्मान के कुछ हिस्सों का कार्य रुखवा कर केवल छे महिनों में स्वामी श्री ने शिवजी की अश्ट प्रतिमाई तयार करवा दी समीती के सदस्यों की बिंती से उन्होंने शहर की शान बनने वाले इस शिवशिल्प का नामा भिधान भी किया सर्वेश्वर महादेव समिती के निमंत्रन को स्विकार करके स्वामी श्री 13 मार्च 2002 के दिन सुर्सागर पहुँचे वेदोक्त विधिपूर्वक अश्ट प्रतिमाओं का पूजन किया और नौका में बैठकर मूर्थी की प्लदक्षिना लोकारपन के मुख्य समारोह में स्वामी श्री के प्रति तिर्तग्यता व्यक्त करते हुए समिती के अध्यक्ष बोले पुझ्य प्रमुक्षरी बापा आ काम माटे 75 वरस्ती जे अमने पेरना भी अमने मनोबरा भीओ के जो आकारिया मा आप श्रीने जो अमारी पाचर पीट बरना होत तो हमने आकारिया अदूरू रख़त अन्त में जब स्वामी श्री ने महा आर्थी का अर्ग्यार पढ़ किया, तब मानो भोले नात शिवजी भी मुस्कुराने लगे हाँ, किसी भी संप्रदाय का कोई भी शुबकार्य हो प्रसंग प्रसंग पर प्रमुक्स्वामी महराज की निर्पेक्ष मदद और सर्व धर्म समादर की भावना सदा निखर उठती थी अकम् सुक्त पर आ कोई एक आपने आँ और भावना सब्स्क्त keड़ूर प्रसंग प्रसंग पता की निर्पेश प्रसंग प्रसंग संपुपश। अधिने अध्याना मताया तरह तरह दर्वेश में वाहद्यों पाशे आंगरीव देखिए मुख स्वामी सुखकारी जै हो संक्वुपरम हित्यकारी जै हो कि अच्छाब कि अच्छाब स्वाइब कि अच्छाब कि अच्छाब झाइब झाल